जय हिंद सबसे पर्ले स्वागत है आपसे नए वीडियो पे इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी बता रहा हूं यह जानकारी वैसे कैंडिडेट के लिए है जो कन्या उथान योजना का लाव लेना चाहते हैं और वो ग्रेजिशन पास हो चुके हैं तो इस वीडियो के मा आप लोगों को इससे समधित पूरी जानकारी कहां मिलेंगे मैं आप लोगों को बताऊंगा ठीक है इससे पहले मैं आप लोगों को बता दू देखिए मैंने कधी आप लोगों को से मिलने का वादा किया हूं और आप लोगों के गौंग का भी वीडियो मैं बनाऊंगा तो डे आप मों का प्यार और सफोर्ट चाहिए और और इन फैस्पीज बनाई और मैंने कहते फोलो करने के लिए के लिए आप लोग सब्सक्राइबरल को फोलो कर लिए इतना पुरा दिये और प्यां सब्सक्राइबर येदिल farm लिए फोलो कर बताऊंगा उस वीडियो के मादेंसे और जो जो है हिंट मुझसे चाहिए मैं आप लोगों को फेस्बूक के मादेंसे बताने का परियास करूंगा ठीक है तो थरा फोलो कर लिए डिस्क्रिशन बॉक्स लिंक दिया हूं अच्छा नहीं लगता है फेस्बूक पर इतना सब्सक प्रकेरिया जो 2023 में पास किये हुए है उनके लिए आवेदन के प्रकेरिया भी नहीं शुरू की गई है इसलिए आप लोगों को मैं इनफॉर्म कर दूंगा और आप लोग जो है तब आप लोग आवेदन करिएगा ठीक है और आप लोगों कि मैं खुछ से कैसे चेक कर आप लोगों नहीं को सब्सक्राइब है को अबितने युँऋ डियोगों को मिलेगा तो और पास कैंडिट को पचास और हॽाजार रोपया और अब किसको मिलेगा और मिलेंगे और दूसरी लड़कियों में कंफ्युजन को भूलेंगे या दोनों को मिलेंगे यहां पर मैं आप लोगों को एक confusion दूर कर देता हूं देखिए जब आप online आवेधन किये होंगे एड़ेशन है तो उस समय अगर आप unmarried होंगे ठीक है और आप लोग आवेधन किये होंगे तो आवेधन स्थिति में क्या लिखे होंगे लिखे होंगे न तो उस समय अगर आप unmarried होंगे तो आप लोग यह समझे की सब को मिलेंगे वैसे भी सरकार को दिया है कि इंटर पास और विवाहित महिलाओं को ही मिलेगा लग्यों को ही मिलेगा लेकिन गरेजिएशन में दिवाहित हो या और विवाहित हो दोनों को पैसे में अब शलना पाँने वेडाथ है कि दोकॉमेंट कि टियार करके अभी यह राक लेना है ताकि आप में दिक्कत नहों हो साथ यह अलग लग लग डिटीयल उसके राते हैं इस कारण से उसको पैसा नहीं मिल पाता है और रिजेक्ट हो जाता है ठीक है तो सबसे पहले बात कि आपके अधार कार्ड को भी अपडेट करवा लिजेगा तैंत के हिसाब से तैंत में जो आपका नाम है अधार कार्ड पर रहना चाहिए आपके पिता का नाम पर दिकत नहीं होगा आपका डेट अधार पर है और सटीपिकेट पर जो अधार है तो यह आप लोगों को सब सब्सक्राइब करना चाहिए आपके नाम से आपके नाम से खाता खुला खुला रहना चाहिए जो इसके बाद रखेंगे सब्सक्राइब करना चाहिए अपके पास नहीं है वह आने का इंतजार करें इसके बाद जाती आवास यह आए अपने पिताजी के यहां का रहना चाहिए चाहिए और यह सबी चीज़ आप लोगो तयार करके रखना है जो बेसिक डिटेल है मैंने बता दी है कि अधार अपडेट करवा लीजिगा कि उसमें टाइम लग जाता है जाती आवास यह में 10-15-10 दिन का समय लग जाता है इसलिए मैंने आप लोग को बता देंग में भी चाहिए जाएंगे तो बोलेगा कि पैंड कार्ट दीजिए तो उस समय आपके पास पैंड कार्ट नहीं रहेगा तो दिक्कत हो जाएगा इसलिए और वैसे पैंड कार अपडेट रहना चाहिए एक बार में 50,000 जाएगा तो इसलिए आप लोगों को याद रखेंगे कि आप पैंड कार्ट बनवा लीजिएगा और बैंक पास्बुक से एड करवा लीजिएगा या एकॉंट नमबर से एड करवा लीजिएगा ताकि आप लोगों के पैसा सुरक्षित जो है आपके एकॉंट में पहुंच जाए एक बात और आप लोगों में confusion है कि जो गरेजिशन में फर्स्ट क्लास किये रहेंगे उन्हीं को मिलेगा या सेकेंड क्लास जो किये हैं उनको भी मिलेगा तो मैं आप लोगों को असपर्स्ट जानकारी दे दूँ चाहे आप फर्स्ट क्लास किये हुए हैं या सेकेंड किये हुए हैं चाहे आप आर्ट के हैं कॉमर्स के हैं या सा भी को मिलेंगे और साथ हमें यह भी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके और लिपसर को ओन करके रख लीजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक ही धन्यवाद जैहिन जैभाराद